सो गाइस सबसे पहले आप लोग मेरे वेबसाइट का यहाँ पे प्रूफ देख सकते हैं। मेरे को यहाँ पे 7.39 की CTR मिल रही है, जो कि गाइस बहुत ही अच्छी मानी जाएगी। और गाइस इसे मैं रिफ्रेश करके भी आप लोगों को दिखा देता हूँ तो ये CTR मेरे को कैसे मिली और कैसे आप लोग ऐसी CTR अपने वेबसाइट पे ला सकते हैं, सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताने वाला हूं इस वीडियो में। सो पूरी वीडियो को देखिएगा। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। हेलो गाइज, आप देख रहे हैं Ft Thoughts, मेरा नाम है रवि कुमार। एंड गाइस आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं गाइस कि कैसे आप लोग अपने वेबसाइट का CTR बहुत ही आसानी से विद इन अ वीक आप लोग इंक्रीज कर सकते हैं 2 से 3%, वो भी चार ऐसी टिप्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं जो कि कोई और आप लोगों को नहीं बताएगा, बट मैं आप लोगों के साथ ये शेयर कर रहा हूं। सो गाइस I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। एंड अगर आप लोगों को हमारा ये वीडियो पसंद आता है, ये ट्रिक पसंद आती है जो कि मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं, सो आप लोगों को एक सिर्फ छोटा सा काम करना है कि वीडियो को लाइक कर देना है ताकि मेरे को मोटिवेशन मिलता रहेगा इसकी मैं आप लोगों के लिए ऐसे और वीडियोस बनाता रहूँ। सो चलिए गाइज विदाउट किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड मैं आप लोगों को बताता हूं इस अमेजिंग टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में जिसका यूज करके गाइज आप लोग अपने वेबसाइट के CTR को 2 से 3% बढ़ा सकते हैं, वो भी within a week. So without किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा देता हूँ गाइस, यहाँ पे आप लोग अपने CTR को इंक्रीज कर सकते हैं, अपने एडसेंस के CTR को इंक्रीज कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से आप लोग विद इन अ 7 डेज अपने CTR को इंक्रीज कर सकते हैं 2 से 3% तक, जो कि मैं आप लोगों को प्रूफ के साथ दिखा चुका हूँ। और गाइज ये जो भी ट्रिक्स मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ वो 100% आप लोगों के अकाउंट पे सेफ ट्रिक काम करेगा, किसी भी तरीके का बैन होने का खतरा नहीं होगा। और इसी के साथ साथ गाइज ये वर्डप्रेस एंड ब्लॉगर दोनों के लिए काम करने वाला है। एंड गाइज इसी के साथ साथ अगर आप लोग देखें तो आप लोग अपनी अर्निंग को भी इंक्रीज कर सकते हैं इसके यूज करके, इन टिप्स को यूज करके। सो गाइज कौन सी ये टिप्स है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। सो गाइज जो सबसे पहली टिप है जिसे आप लोगों को फॉलो करना है अगर आप लोग अपने CTR को बढ़ाना चाहते हैं तो वो है implement ad blindness in your website. अब आप लोग सोच रहे होंगे एड ब्लाइंडनेस क्या होता है, तो मैं आप लोगों को इस मेथड के बारे में बता देता हूं। तो अगर आप लोग मेरे वेबसाइट पे विजिट करते होंगे, अगर रेगुलर विजिटर होंगे तो आप लोगों को पता होगा कि मैं नॉर्मली कहां कहां पे एड प्लेस करता हूं। सो आप लोग उन जगहों पे कभी क्लिक नहीं करेंगे क्योंकि आपको पता है कि वो एक एड है। तो ऐसे आपके वेबसाइट पे जो आपके रिटर्निंग विजिटर्स होते हैं या आपके वेबसाइट पे जो रेगुलर विजिट करते हैं उन्हें ये अंदाजा लग जाता है कि कहाँ कहाँ आप लोगों ने एड प्लेस किया है। तो ऐसे में आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस कि अपने एड्स की पोजीशन को आप लोग रेगुलरली चेंज कर सकते हैं। सो अगर आप लोग अपने एड्स के पोजीशन को ऐसे चेंज करेंगे तो यूजर को कभी पता नहीं लग पाएगा कि आपने कहाँ कहाँ एड प्लेस किया है। तो ऐसे में जो क्लिक्स हैं वो आएंगे और जितने ज़्यादा क्लिक्स आएंगे उतना ज़्यादा आपका CTR बढ़ेगा। तो गाइस ये पहली चीज़ है जिसे आप लोग फॉलो कर सकते हैं जिसका नाम है एड ब्लाइंडनेस, जिसमें आप लोग अपने वेबसाइट के एड पोजीशंस को डिफरेंट टाइम्स पे या रेगुलरली आप लोग चेंज करते रहिए, तो ऐसे में आप लोगों का सीटीआर बढ़ने के बहुत ही अच्छे चांसेस हो जाएंगे। तो गाइज ये पहली टिप थी। अब इसके बाद जो सेकंड टिप है गाइज वो है इंप्लीमेंट स्टिकी और floating ads on your website. अब अगर आप लोग मेरे वेबसाइट पे देखें तो यहाँ पे आप लोगों को स्टिकी या फ्लोटिंग एड्स नहीं मिलेंगे, बट ये भी बहुत ही अच्छी चीज़ है जिसके जरिए आप लोग अपने सीटीआर को बढ़ा सकते हैं। एक वेबसाइट आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे जो ये साइड में ऐड लगे हुए हैं और जो नीचे ऐड लगे हुए हैं इसे कहते हैं साइड बार ऐड या स्टिकी एड्स या फ्लोटिंग एड्स। तो ऐसे में गाइस क्या होता है कि ये कंटेंट को घेर लेते हैं, तो आप लोगों को ऐसे भी प्लेस नहीं करना है कि आपका कंटेंट कवर हो जाए। आप लोगों को इन एड्स को प्लेस करना, अगर आप लोग अच्छे से इन्हें प्लेस करना चाहते हैं तो आप लोग टेक्नो वेदांत की एक वीडियो देख सकते हैं, इसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पे इन्होंने बताया कि ब्लॉगर में कैसे आप लोग इन एड्स को इंप्लीमेंट कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से स्टिकी एड्स अपने वेबसाइट पे लगा सकते हैं। सो गाइज इस वीडियो को देख के आप लोग स्टिकी एड्स लगाइएगा और आप लोगों का सीटीआर जरूर बढ़ेगा। इसके बाद जो नेक्स्ट टिप है वो है एड प्लेसमेंट्स। तो आप लोग अपने वेबसाइट पे कहां कहां एड लगाते हैं ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है आपके वेबसाइट में एड्स पे क्लिक आने के लिए, आपका जो सीटीआर है उसे इंक्रीज करने के लिए। सो आप लोग मेरे वेबसाइट में देखेंगे गाइस तो आप लोग देख सकते हैं मैं आर्टिकल या पोस्ट में 3 से 4 एड्स लगाता हूं और इसके बाद जो एड्स लगाता हूं वो आप लोग देख सकते हैं। अगर होम पेज पे आप लोग देखें तो आप लोगों को एक साइड बार में ऐड मिल जाएगा, एक हेडर ऐड मिल जाएगा। इसके अलावा गाइज आप लोगों को ज़्यादा एड्स देखने के लिए नहीं मिलेंगे, फुटर में एक या दो ऐड मिल जाएंगे। तो इससे क्या होता है गाइज, इससे जो वेबसाइट का गाइज यहाँ पे अच्छा परफॉर्मेंस होता है। और इसी के साथ साथ अगर आप लोग एक ऐड लगाना जानना चाहते हैं कि कैसे ऐड लगाते हैं तो ये इमेज आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है कि कौन से परफेक्ट एड्स हैं जो कि गाइज आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा क्लिक्स ला के देंगे। तो इस तरीके से अगर आप लोग अपने एड्स को इंप्लीमेंट करते हैं अपने वेबसाइट में तो ये भी आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदा देगा और आप लोग अपने सीटीआर को बहुत ही आसानी से इसकी मदद से इंक्रीज कर पाएंगे। सो गाइज ये तीसरा टिप था जिसे आप लोग फॉलो कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट टिप है गाइज वो है आप लोग अपने वेबसाइट के ऑर्गेनिक ट्रैफिक को इंक्रीज करिए। अब गाइज अगर आप लोग नहीं जानते कि वेबसाइट पे कैसे ट्रैफिक लाया जाता है और कैसे ऑर्गेनिक ट्रैफिक लाया जाता है तो आप लोग मेरी ये वीडियोस देख सकते हैं, पूरी प्लेलिस्ट आप लोगों को मिल जाएगी जिसमें करीबन 124 वीडियो है और इन 124 वीडियो को देख के आप लोग समझ जाएंगे कि कैसे अपने वेबसाइट पे ट्रैफिक लाया जाता है या कैसे आप लोग अपने वेबसाइट पे ऑर्गेनिक ट्रैफिक ला सकते हैं। सो गाइस इस तरीके की वीडियोस आप लोग देख सकते हैं और अपने वेबसाइट पे ट्रैफिक ला सकते हैं। अब इसके बाद गाइज मैं आप लोगों को बता देता हूँ एक सेफ सीटीआर क्या होता है। तो सेफ सीटीआर होता है गाइज 2 से लेके 15% के बीच में अगर आपका सीटीआर आ रहा है तो वो सेफ है, हेल्दी सीटीआर है। इसके ज्यादा आता है तो आपका एडसेंस अकाउंट बैन हो सकता है। तो आप लोगों को गाइज इसका भी ध्यान रखना है कि एक सेफ सीटीआर में ही आपका सीटीआर रहे। सो गाइज ये कुछ चार तरीके थे जिसकी मदद से आप लोग अपने वेबसाइट का सीटीआर बहुत ही आसानी से बढ़ा सकते हैं। पहला था एड ब्लाइंडनेस, सेकंड था स्टिकी या फ्लोटिंग एड अपने वेबसाइट में लगाना, थर्ड था एड प्लेसमेंट की किस तरीके से आप लोग अपने वेबसाइट में ऐड लगाते हैं, और चौथा था ऑर्गेनिक ट्रैफिक को इंक्रीज करना। सो गाइज मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि अगर आप लोग ये चारों ट्रिक्स अपनाते हैं तो आप लोग बहुत ही आसानी से गाइज अपने वेबसाइट में गाइज बहुत ही आसानी से सीटीआर को इंक्रीज कर पाएंगे। और आप लोगों को पता ही होगा कि जितना ज़्यादा आपका सीटीआर होगा उतने आप लोगों को क्लिक्स मिलेंगे, मतलब जितने क्लिक्स आएंगे सीटीआर भी आपका बढ़ेगा, और क्लिक्स आने पे आप लोगों को पता है कि अर्निंग होती है तो आप लोगों की अर्निंग भी बढ़ेगी। अब गाइज इसी के साथ साथ अगर आप लोग जानना चाहते हैं कि कैसे आप लोग अपनी सीपीसी को इंक्रीज कर सकते हैं तो आप लोग ये वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो को देख के आप लोगों को पता चल जाएगा कि आप लोग अपनी सीपीसी कैसे इंक्रीज कर सकते हैं। और सीटीआर तो मैंने आप लोगों को इस वीडियो में बता ही दिया। सो गाइज आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा, जिसमें मैंने आप लोगों को बताया कैसे आप लोग अपने सीटीआर को इंक्रीज कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। सो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप लोगों को छोटा सा काम करना है कि वीडियो को लाइक कर देना है, ताकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे और वीडियोस लाता रहूं। And guys last two videos से आप लोगों ने मेरे को रेस्पॉन्स देना स्टार्ट कर दिया। सो गाइज इसके लिए बहुत ही थैंक यू आप लोगों को, दिल से थैंक यू मेरा। एंड गाइज अब लास्ट में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर आप लोगों ने हमें इंस्टाग्राम पे अभी तक फॉलो नहीं किया है सो जाके जल्दी से फॉलो कर लीजिए, क्योंकि आप लोग यहाँ पे बहुत सारी ब्लॉगिंग से रिलेटेड चीज़ें आप लोगों को मिल जाएंगी। और अगर आप लोगों ने फॉलो नहीं किया है सो आप लोग ये सारी चीज़ें मिस कर रहे हैं। सो आई होप गाइज आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, वीडियो में कमेंट कर दीजिए अगर आप लोगों को कोई भी चीज़ समझ नहीं आई। एंड गाइज ऐसी और वीडियोस देख रहे, देखते रहने के लिए चैनल को आप लोगों को सब्सक्राइब करना है, एक लाल सा बटन दिख रहा है उस पर क्लिक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। सो थैंक यू गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Until then good bye.